हेलो दोस्तों, नमस्कार, जय हिंद। तो मित्रों, सभी लोग कैसे हैं? अच्छे हैं? और अच्छे होना भी चाहिए। आज हमारा हिस्ट्री का कौन सा टॉपिक है? एंशिएंट हिस्ट्री का वैदिक सभ्यता, ठीक है। वैदिक सभ्यता के बारे में जो क्वेश्चंस बनेंगे हम देखेंगे। पहले ये देख लीजिए कि वैदिक सभ्यता किसे कहते हैं, बताइएगा वैदिक सभ्यता किसे कहते हैं? भारत में आर्यों के द्वारा विकसित सभ्यता को ही वैदिक सभ्यता कहते हैं। अब ये आर्य कौन थे? ये आर्य मध्य एशिया से आए हुए थे। अभी हम थोड़ा आगे क्वेश्चन डिस्कस करेंगे जो कि क्वेश्चंस में है, हम उन्हें बताएंगे आप लोगों को। तो देखिएगा आर्य शब्द क्या इंगित करता है, बताइएगा आर्य शब्द इनमें से क्या इंगित करता है? श्रेष्ठ वंश को, जाति समूह को, या यावरी जन को, या फिर भाषा समूह को। तो श्रेष्ठ आर्य शब्द क्या इंगित करता है मित्रों? श्रेष्ठ वंश को, ठीक है, श्रेष्ठ वंश को। इसका राइट ऑप्शन ए हो जाएगा। आर्य शब्द का जो मूल अर्थ होता है यानी शाब्दिक अर्थ होता है श्रेष्ठ या कुलीन होता है, ठीक है। और जो वैदिक काल है इसे दो भागों में बांटा गया है, ठीक है। वैदिक काल ये 1500 से 1500 से 600 600 बीसी तक माना जाता है। इनमें दो था, एक पूर्व वैदिक काल, एक पूर्व वैदिक काल जो कि 1500 से 1500 बीसी से 1000 बीसी तक, 1000 बीसी तक। और एक उत्तर वैदिक था। उत्तर वैदिक को कब तक कब तक था? ये उत्तर वैदिक जो है ये ये था 1000 बीसी से 600 बीसी तक, 1000 बीसी से 600 बीसी तक था, ठीक है। तो याद रखिएगा। और जो वैदिक शब्द, जो ये वैदिक सभ्यता है, वैदिक काल, ये वैदिक शब्द से जो बना है, इसका मूल अर्थ होता है क्या होता है? ज्ञान, ठीक है। और आर्य जो थे इन्हें कहा जाता है कि इन्होंने वेदों की रचना की थी, आर्य, ठीक है। और आर्य शब्द का मूल निवास मैक्स मूलर के अनुसार, मैक्स मूलर मैक्स मूलर के अनुसार, ये इतिहासकार एक थे मैक्स मूलर, तो इनके अनुसार जो इनका मूल स्थान था मध्य एशिया था, और इसी को सबसे ज्यादा इन्हीं के विचारधारा को सबसे ज्यादा मान्यता मिली है, मध्य एशिया, मध्य एशिया मित्रों।
मध्य एशिया माना गया है। और डॉक्टर संपूर्णानंद के अनुसार ये आल्प आल्प्स पर्वत जो है यानी यूरेशिया यानी यूरोप और जो एशिया के मध्य का स्थान है उसे यूरेशिया कहते हैं। तो डॉक्टर संपूर्णानंद और मैक्स मूलर का जो विचारधाराएं हैं लगभग एक से मिलती हैं, क्योंकि जो ये मध्य एशिया है ये भी आल्प्स पर्वत के क्षेत्र के आसपास को ही माना जाता है मध्य एशिया, ठीक है। तो इनके दोनों की विचारधाराएं सेम मिलती हैं, इसलिए इन दोनों की विचारधाराओं को माना जाता है। और बाल गंगाधर तिलक ने कहा है कि ये आर्कटिक से संबंधित है, ठीक है, आर्कटिक से आए हुए भारत में आए थे, विदेशी थे आर्य, ये जो उत्तरी ध्रुव पर है आर्कटिक, ठीक है। और और जो दयानंद सरस्वती द्वारा कहा गया है कि ये तिब्बत से आए थे। तो इन दो इनके दोनों बाल गंगाधर तिलक और जो दयानंद सरस्वती हैं, इनके विचारधाराओं को कम मान्यता मिली है, ज्यादातर मैक्स मूलर और डॉक्टर संपूर्णानंद की विचारधाराओं को मिलती है आपस में, इसलिए मान्यता इनको ज्यादा मिली है। तो चलिएगा हम अगला क्वेश्चन देखते हैं मित्रों। तो याद रखिएगा इसका अर्थ होता है श्रेष्ठ वंश या कुलीन। अगला है हमारा त्रयी किन्हें कहते हैं? बताइएगा त्रयी किन्हें कहते हैं? हिंदू धर्म के तीन देवताओं को, या तीनों वेदों को, या फिर तीन मौसमों को, या धर्म संघ व युद्ध को। तो किसे कहते हैं त्रयी मित्रों? त्रयी कहा जाता है तीन वेदों को, ठीक है। ये जो ऑप्शन भी है तीन वेदों को त्रयी कहा जाता है। इन तीन वेद कौन कौन से हैं? तीन वेद कौन कौन से हैं? ऋग्वेद, ऋग्वेद, यजुर्वेद और क्या है? सामवेद। सामवेद, इन्हें त्रयी या वेद त्रयी कह सकते हैं, ठीक है। इसमें अथर्ववेद नहीं याद रखिएगा, ऋग्वेद, यजुर्वेद और सामवेद। तो अगला क्वेश्चन है मित्रों, किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द का उल्लेख मिलता है? बताइएगा किस वैदिक ग्रंथ में वर्ण शब्द जो है ये वर्ण, ठीक है, वर्ण शब्द का उल्लेख मिलता है? ऋग्वेद में, सामवेद में, अथर्ववेद में या यजुर्वेद में? तो किसमें मिलता है मित्रों वर्ण शब्द का उल्लेख? ये ऋग्वेद में मिलता है। राइट ऑप्शन ए हो जाएगा, ऋग्वेद में, ठीक है। जो ये वर्ण होता था, ये शब्द जो वर्ण शब्द है ये रंग के अर्थ में तथा कहीं कहीं व्यवसाय के जो व्यवसाय करते थे उसके अर्थ पर वर्णों का विभाजन होता था। और शुरुआती मंडल में जो ऋग्वेद का शुरुआती मंडल है उनमें वर्ण शब्द का तीन तीन वर्णों का उल्लेख मिला है, ब्राह्मण, वैश्य और क्षत्रिय, ठीक है, ये तीन वर्णों का उल्लेख मिला है। बाकी जो दसवां मंडल था उसमें केवल पहली बार शूद्र वर्ण का उल्लेख मिलता है। और ये कहा जाता है कि ये एक महामानव थे, उनके ये चार अंग होते थे, ठीक है, वर्ण। तो अगला क्वेश्चन है मित्रों, किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन मिलता है? बताइएगा, किस वेद में जादुई माया और वशीकरण का वर्णन मिलता है? अथर्ववेद, सामवेद, ऋग्वेद या यजुर्वेद? तो किसमें मिलता है मित्रों? ये यजुर्वेद में मिलता है। ऑप्शन डी इसका राइट आंसर हो जाएगा, यजुर्वेद। जादुई माया और वशीकरण, इसे कह सकते हैं कर्मकांड। इसमें यज्ञ भी आता है, कर्मकांड, ठीक है। इसमें मिलता है जादुई माया और वशीकरण का उल्लेख यजुर्वेद में। और और मित्रों इसमें क्या समझते हैं इसे? जैसे होता है सौतन से छुटकारा या खोई हुई प्रेमिका को वापस पाना, <laughs> ये सब अगर जिसके पास समस्या हो तो इस वेद का वो अध्ययन करे अच्छे से, ठीक है। और जो अथर्ववेद होता है इसमें किसका वर्णन होता है? अथर्ववेद में औषधियों से संबंधित, ठीक है, औषधियों से संबंधित है, औषधियों से संबंधित है मित्रों। अथर्व अथर्ववेद जो है औषधियों से संबंधित है। और सामवेद, इस सामवेद में जो संगीत होता है, संगीत, संगीत का विस्तृत वर्णन हुआ है, इसमें विस्तृत उल्लेख हुआ है, ठीक है। सामवेद में संगीत का विस्तृत उल्लेख हुआ है। और ऋग्वेद में, ये ऋग्वेद में क्या हुआ है? ईश्वर की महिमा, ईश्वर की महिमा या कह सकते हैं कि देवों की, देवों की स्तुति हुई है, ठीक है, देवों की स्तुति या वंदना। तो याद रखिएगा मित्रों, ये यजुर्वेद में कर्मकांड संबंधित है, ठीक है। हमने चारों वेदों का बता दिया, आप लोग याद रखिएगा या स्क्रीनशॉट रख के लेके रख सकते हैं। अगला क्वेश्चन है मित्रों, ऋग्वेद में कितनी ऋचाएं हैं? बताइएगा, ऋग्वेद में कितनी ऋचाएं हैं? एक हजार अट्ठाईस, ग्यारह सौ अट्ठाईस, बारह सौ अट्ठाईस या एक हजार बाईस। तो मित्रों कितनी ऋचाएं हैं इसमें? इसमें एक हजार अट्ठाईस ऋचाएं हैं, ठीक है, एक हजार अट्ठाईस ऋचाएं। इस ऋचाएं को और क्या कह सकते हैं? सूक्त, ठीक है, ऋचा, ऋचाएं कहिए या सूक्त कहिए, ठीक है। इसमें एक हजार अट्ठाईस ऋचाओं का वर्णन है। और जो और मंडल इसमें कितने हैं? ऋग्वेद में कितने मंडल हैं? दस मंडल, ठीक है, दस मंडल हैं ऋग्वेद में, दस मंडल है मित्रों। और जो प्रथम और दसवां मंडल है ये सबसे नया मंडल है, जोड़ा गया इसमें, ठीक है। मंडल मतलब क्या समझते हैं? मंडल मतलब अध्याय होता है, चैप्टर, अध्याय। प्रथम और जो दसवां मंडल है इसे सबसे नया जोड़ा गया है। और दो से सात तक जो आठ तक मंडल हैं उन्हें सात तक, ठीक है, दो से सात तक ये सबसे पहले लिखे गए थे। अगला क्वेश्चन है मित्रों, गोपथ ब्राह्मण किस वेद से संबंधित है? बताइएगा, गोपथ ब्राह्मण किस वेद से संबंधित है? ऋग्वेद से, सामवेद से, अथर्ववेद से या यजुर्वेद से? तो गोपथ ब्राह्मण किस वेद से संबंधित है मित्रों? ये अथर्ववेद से संबंधित है गोपथ ब्राह्मण। ठीक है, ये ब्राह्मण कई प्रकार के होते हैं जिनमें यज्ञ संबंधी विधि विधानों का वर्णन होता है। ठीक है, तो इसमें अथर्ववेद जो है गोपथ ब्राह्मण से संबंधित है, अथर्ववेद, अथर्ववेद से। ठीक है, तो इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा ऑप्शन बी। और अथर्ववेद में एक तो गोपथ ब्राह्मण हो गया, और क्या हो गया? और ऋग्वेद में क्या हुआ? ऋग्वेद में, ऋग्वेद में होगा मित्रों ऐतरेय और कौशिकी। ठीक है, आप एतरेय या एतरेय कह सकते हैं, एतरेय और कौशिकी, कौशिकी। ठीक है, ये इससे संबंधित है ऋग्वेद से। और सामवेद से संबंधित है पंचबीसी। ठीक है, पंचबीसी जो है ये सामवेद से संबंधित है। और क्या? जैमिनीय। ठीक है, जैमिनीय, जैमिनीय जो है, जैमिनीय पंचबीसी ये जो है सामवेद से संबंधित है। और यजुर्वेद से, ठीक है, और यजुर्वेद से जो है, ठीक है, यजुर्वेद से हमें अभी रिकॉल नहीं हो रहा है, अभी हम देख लेंगे। यजुर्वेद से सतपथ है। ठीक है मित्रों, सतपथ, सतपथ, ये दोनों में कंफ्यूज मत होइएगा, गोपथ और सतपथ। गोपथ तो अथर्ववेद से है और सतपथ जो है ये यजुर्वेद से है। ठीक है, तो चलिएगा मित्रों अगले क्वेश्चन हमारा, ऋग्वेद का कौन सा मंडल पूर्णतः सोम को समर्पित है? तो ऋग्वेद का कौन सा मंडल है जो पूर्णतः पूरी रूप पूरी तरह सोम देवता को समर्पित है? सातवां मंडल, नौवां मंडल, आठवां मंडल या दसवां मंडल? तो कौन सा मंडल हो जाएगा मित्रों? पहले तो ये बताइए सोम ये किसके देवता थे? सोम जो है किसके देवता थे? ये वनस्पति के देवता थे, वनस्पति यानी पेड़ पौधे के देवता थे। ठीक है, तो किस किसमें ये पूर्णतः कौन सा मंडल समर्पित है मित्रों? ये नौवां मंडल। ठीक है, नौवां मंडल पूरी रूप से पूर्ण रूप से सोम देवता को समर्पित है। और इसमें 114 सूक्त हैं। ठीक है, ऋचाएं 114 या सूक्त कहिए 114 सूक्त हैं। और और सातवां मंडल में क्या है मित्रों? सातवां मंडल में ये दसराज, यहां लिख देता हूं दसराज युद्ध। ठीक है, दसराज युद्ध से संबंधित है। ये आर्य और गैर आर्य के बीच लड़ा गया है। और आठवां मंडल किससे संबंधित है? आठवां नहीं, ये दसवां, दसवां में ये वर्ण का उल्लेख हुआ। ठीक है, वर्ण का उल्लेख इसमें दसवें मंडल में हुआ है।
और तीसरे मंडल जो है, ये तीसरा मंडल याद रखिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है। तीसरा मंडल जो है इसमें गायत्री मंत्र, ठीक है, ऋग्वेद का तीसरा मंडल जो है इसमें गायत्री मंत्र का उल्लेख हुआ है। गायत्री मंत्र किससे, किस देव को समर्पित है? ये सविता यानी सूर्य देव को समर्पित है, सूर्य देव को। और इस किसके द्वारा लिखा गया है ये गायत्री मंत्र? ऋषि विश्वामित्र के द्वारा। चलते हैं मित्रों, अगला क्वेश्चन हमारा, यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता चलता है। बताइएगा, यज्ञ संबंधी विधि विधानों का पता कहां से चलता है? ऋग्वेद से, यजुर्वेद से, अथर्ववेद से या फिर सामवेद से? तो किससे पता चलता है मित्रों? ये यजुर्वेद से, ठीक है। यज्ञ संबंधी विधि विधान या कर्मकांड आप कह सकते हैं, ये यजुर्वेद से संबंधित चलता पता चलता है। और जो है यजुर्वेद है ये दो प्रकार के थे, ठीक है, इन्हें दो दो भागों में बांटा गया है, एक शुक्ल यजुर्वेद, एक शुक्ल यजुर्वेद और एक कृष्ण, ठीक है, कृष्ण यजुर्वेद। जो शुक्ल यजुर्वेद था ये शुक्ल यजुर्वेद केवल पद्य में था, ठीक है, केवल ये पद्य में था। और जो कृष्ण यजुर्वेद है ये गद्य और पद्य दोनों में था, गद्य व पद्य दोनों में था, याद रखिएगा इसे। और वाजसनेयी संहिता इसे कहते हैं, ठीक है, जो शुक्ल यजुर्वेद था इसे वाज वाजसनेयी संहिता, वाजसनेयी संहिता कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा इसे। अगला क्वेश्चन है मित्रों, उपनिषद पुस्तकें किस पर आधारित हैं? कहेगा उपनिषद पुस्तकें किस पर आधारित है? धर्म पर, दर्शन पर, योग पर या फिर विधि पर? तो किस पर आधारित हैं उपनिषद पुस्तकाएं? ये दर्शन पर आधारित हैं, ठीक है, किस पर आधारित है? ये दर्शन पर आधारित हैं। जो उपनिषद थी ये हमारे दर्शन पर आधारित हैं। और जो भारतीय दर्शन का मुख्य आधार वैदिक साहित्य का जो है, वैदिक साहित्य का अंतिम वर्ण माना, वर्ग माना जाता है, इसे उपनिषद कहते हैं और इन्हें वेदांत भी कहते हैं, ठीक है, याद रखिएगा इन्हें वेदांत भी कहते हैं। क्या कहते हैं? वेदांत। इन्हें उपनिषद को वेदांत कहते हैं। और उपनिषद का अर्थ क्या होता है मित्रों?
उपनिषद का अर्थ क्या होता है? शिष्य द्वारा ज्ञान की प्राप्ति के लिए गुरु के समीप रहना, ठीक है, या बैठना, ठीक है, रहना या बैठना, इसे उपनिषद का यही अर्थ होता है। अगला क्वेश्चन है मित्रों, उपनिषदों का मुख्य विषय क्या है? बताइएगा उपनिषद का मुख्य विषय क्या है? सामाजिक व्यवस्था, दर्शन, विधि या राज्य। तो अभी आपको बताया कि उपनिषद का मुख्य विषय क्या है? दर्शन, ठीक है, दर्शन इसका मुख्य विषय है। अगला क्वेश्चन है मित्रों, किस वैदिक साहित्य में मोक्ष की चर्चा मिलती है? बताइएगा मोक्ष की चर्चा किसमें मिलती है, किसको किसको मोक्ष चाहिए? ऋग्वेद, परवर्ती संहिता, उपनिषद या फिर ब्राह्मण। तो किसमें मोक्ष की चर्चा मिलती है मित्रों? ये उपनिषद में मोक्ष की चर्चा मिलती है, ठीक है, उपनिषद में मोक्ष की चर्चा मिलती है। और प्रथम बार किस उपनिषद में मोक्ष की चर्चा मिली है? ये श्वेताश्वर, श्वेताश्वर, श्वेताश्वर जो उपनिषद है इसमें प्रथम बार मोक्ष की चर्चा मिलती है। इसी में प्रथम बार मोक्ष का वर्णन हुआ है, मोक्ष शब्द। और जो वेदों में है, जो वेद में, वेद में इसकी मोक्ष की चर्चा बिल्कुल भी नहीं मिलती, केवल उपनिषद में मिलती है। अगला क्वेश्चन है मित्रों, नचिकेता और यम का संवाद का उल्लेख मिलता है। बताइएगा नचिकेता और यम का संवाद का उल्लेख किसमें मिलता है? शतपथ ब्राह्मण में, आयुर्वेद में, अथर्ववेद में, कठोपनिषद में या इनमें से कोई नहीं। तो शतपथ ब्राह्मण का उल्लेख कहां पर मिलता है मित्रों? ये कठोपनिषद में मिलता है, ठीक है, कठोपनिषद में मिलता है। किसका? नचिकेता और यम का संवाद, संवाद में। और इस संवाद में क्या हो, क्या हुआ था? आचार्य यम, यम ने नचिके, नचिकेता से कहा था कि न इस आत्मा का कभी जन्म होता है और न इसकी कभी मृत्यु होती है, यह अजन्म नित्य तथा शाश्वत है, ठीक है। क्या कहा था? आत्मा का ना जन्म होता है ना यह मरती है आत्मा, यह अजन्म नित्य और शाश्वत है, ठीक है। तो ये कठोपनिषद में मिलता है। और ये कठोपनिषद कृष्ण यजुर्वेद जो है, कृष्ण यजुर्वेद जो था उसमें उसका भाग है उपनिषद का, ठीक है। अगला क्वेश्चन है मित्रों, वैदिक साहित्य में सर्वाधिक वर्णित नदी कौन सी है? वैदिक साहित्य में किस नदी का सर्वाधिक बार वर्णन हुआ है? गंगा, सरस्वती, सिंधु, यमुना। तो किसका वर्णन हुआ है सबसे अधिक बार वैदिक साहित्य में? मित्रों ये जो है सिंधु नदी थी, सबसे अधिक बार इसका वर्णन मिलता है। और क्यों मिलता है? क्योंकि आर्थिक महत्व के कारण ये बहुत ही महत्वपूर्ण थी, ठीक है। लोगों के सबसे लोगों के लिए बहुत महत्वपूर्ण नदी थी, जी, जीवन या आर्थिक आर्थिक दृष्टि से आर्थिक दृष्टि से ये महत्वपूर्ण थी, इसलिए क्या कहा जाता है इसे? हिरण्यनी, ठीक है।
हिरण्यनी, ठीक है, आर्थिक दृष्टि से महत्वपूर्ण होने के कारण हिरण्यनी इसे कहा जाता है सिंधु नदी को। तो ये सबसे सबसे ज्यादा बार वर्णित नदी है। और जो सरस्वती है सबसे पवित्र नदी मानी जाती है, ठीक है, सबसे पवित्र नदी मानी गई है वैदिक साहित्य में, ये भी याद रखिएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, वैदिक देवताओं में से किसे उनका पुरोहित माना जाता था? आप लोग बताइएगा, ये सब वैदिक देवता हैं, इनमें से किनको उनका पुरोहित माना जाता था? जो वैदिक काल के लोग थे किन्हें पुरोहित माना जाता था? अग्नि को, इंद्र को, बृहस्पति को या वरुण को? तो किसे माना जाता है देवताओं का पुरोहित? बृहस्पति को, ठीक है, बृहस्पति को देवताओं का पुरोहित माना जाता है। इसका राइट ऑप्शन सी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, ऋग वैदिक काल में निष्क शब्द का शब्द किस अंग का आभूषण है? जो निष्क होता है किस अंग का आभूषण होता है ऋग वैदिक काल में? ठीक है, कान का, बाहु का, गला का या कलाई का? तो किसका आभूषण माना जाता है मित्रों? ये गले का, ठीक है, ये गले का एक प्रकार का हार होता था, ठीक है, क्या होता था? गले का एक प्रकार का हार है, एक प्रकार का हार माना जाता है इसे, किसको? निष्क को, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन क्या हो जाएगा? गला, गला इसका राइट ऑप्शन हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, प्राचीन भारत में निशाका जाना जाता था, बताइएगा प्राचीन भारत में निशाका किसके लिए जाना जाता था? तांबे के सिक्के, चांदी के सिक्के, स्वर्ण सिक्के या फिर इनमें से कोई नहीं? तो क्या किसे जाना जाता है? ये स्वर्ण सिक्के नहीं होगा, ये स्वर्ण आभूषण होगा, स्वर्ण आभूषण। तो निशाका प्राचीन भारत में ये स्वर्ण आभूषण के रूप में जाना जाता था, ठीक है, स्वर्ण आभूषण के रूप में। और बौद्ध जातक कथा में तीन प्रकार के सिक्के सिक्कों का वर्णन हुआ है, कौन कौन सा? निशाका, निष्क को ही निशाका कहते थे, ठीक है, निशाका, सुवर्ण, सुवर्ण व मसाका, मसाका किट्स नहीं, मसाका, ठीक है, ये एक प्रकार का सिक्का होता था, ये सबसे निम्न निम्न स्तर का होता है, जैसे कोयला नहीं होता, ऐसे निम्न स्तर का ये सबसे उच्च स्तर का निशाका होता था। तो इसका राइट ऑप्शन सी हो जाएगा मित्रों। अगला क्वेश्चन है, किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा है? किसने आर्यों के आदि देश के बारे में लिखा है? आदि देश मतलब जहां से इनका जन्म हुआ है। किसने लिखा है? शंकराचार्य, एनी बेसेंट, बाल गंगाधर तिलक या फिर स्वामी विवेकानंद। तो किसने लिखा है आर्यों के बारे में, इनका ये कहां से आए हैं या इनका मूल निवास क्या है? तो किसने बताया इनमें से? बाल गंगाधर तिलक के द्वारा हमने आपको बताया था शुरू में ही कि Max Muller, Bal Gangadhar Tilak, doctor Sampurnanand और दयानंद सरस्वती, ये, ये सभी ने बताया था। और इन्होंने कहाँ से बताया था? ये आर्कटिक क्षेत्र से बताया था, ठीक है। आर्कटिक जो उत्तरी ध्रुव है, आर्कटिक क्षेत्र से बताया है कि उनका ये मूल निवास है। अगला क्वेश्चन है मित्रों, गोत्र शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसमें हुआ है? तयगा गोत्र शब्द सर्वप्रथम प्रयोग किसमें हुआ है मित्रों? अर्थ, अथर्ववेद, सामवेद, ऋग्वेद या यजुर्वेद? तो किसमें हुआ है गोत्र शब्द का सर्वप्रथम उल्लेख? ये ऋग्वेद में हुआ है मित्रों, ऋग्वेद, ठीक है। राइट ऑप्शन इसका हो जाएगा सी, ऋग्वेद में गोत्र शब्द का उल्लेख हुआ है। और गोत्र शब्द का मूल अर्थ क्या होता है? मूल अर्थ इसका होता है गोष्ठ, ठीक है, गोष्ठ, इसका मूल अर्थ गोष्ठ या या वह स्थान जहां पर जहां पर सभी लोग जो समूचे कुल के लोग होते थे गोधन का पालन करते थे, ठीक है, यानी गायों को पाला जाता था, उसे ही गोत्र कहते हैं, ठीक है, ठीक है। ये प्रचलन थी, प्रथा थी एक गोष्ठ, तो इसे गोष्ठ कहते हैं, ठीक है। तो इसका राइट ऑप्शन ऋग्वेद हो जाएगा। अगला मित्र, क्योंकि और ये प्रथा जो है गोत्र जो है गोष्ठ प्रथा है, ये उत्तर वैदिक काल की है, ठीक है, उत्तर वैदिक काल। उत्तर वैदिक काल कब से शुरू हुई है? उत्तर वैदिक काल 1000 से 600 ईसा पूर्व, 600 बीसी, ठीक है। तो इसमें ये प्रथा शुरू हुई थी उत्तर वैदिक काल से, क्योंकि गाय उस समय सबसे मूल्यवान धन मानी जाती थी, ठीक है, मूल्यवान वस्तु के रूप में सबसे महत्वपूर्ण गाय थी। अगला क्वेश्चन है मित्रों, ऋग वैदिक काल में जनता मुख्यतः किसमें विश्वास करती थी? कहिएगा ऋग वैदिक काल में जनता मुख्यतः किसमें विश्वास करती थी? मूर्ति पूजा, एकेश्वरवाद, बलि एवं कर्मकांड या फिर देवी पूजा। तो किसमें करती थी मित्रों? ये बलि एवं कर्मकांड, ठीक है। जो ऋग वैदिक काल की जनता थी या लोग थे वो बलि एवं कर्मकांड के रूप में करती थी। और ये बलि और कर्मकांड, जो बलि होता था यज्ञ, यानी यज्ञ होता था, इसमें यज्ञ की प्रधानता थी, ठीक है। ऋग वैदिक काल में यज्ञ की प्रधानता थी और जो यज्ञ होते थे वो हिंसात्मक और अहिंसात्मक दोनों होते थे। और इसमें देवों की पूजा के साथ साथ जो देवों की पूजा की जाती थी इसमें ऋग्वैदिक काल में, इसमें देवों के साथ साथ पितरों की भी पूजा की जाती थी। तो याद रखिएगा कि बलि एवं कर्मकांड की इसमें विश्वास करते थे ऋग्वैदिक काल के लोग। अगला क्वेश्चन है मित्रों, प्रसिद्ध दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? बताइएगा ये दस राजाओं का युद्ध किस नदी के तट पर लड़ा गया था? गंगा, कावेरी, परुष्णी या फिर ब्रह्मपुत्र। तो किसके कब लड़ा गया था मित्रों?
ये पुरुषुणी नदी, ठीक है, पुरुषुणी नदी। और वर्तमान में इस नदी को क्या कहते हैं? रावी नदी। हमने आपको शुरुआत में बताया था ये जो दस राजाओं का युद्ध था, दसराग युद्ध इन्हें कहते हैं, ये आर्य और गैर आर्य के बीच में लड़ा गया था, ठीक है। इसमें एक राजा थे, दो उनके साथ अन्य दस राजाओं का युद्ध हुआ था परुष्णी नदी के तट पर। अगला क्वेश्चन है मित्रों, किस नदी को ऋग्वेद में मातेत्मा, देवीत्मा, नदीत्मा से संबोधित किया गया है? किस नदी को ऋग्वेद काल में मातेत्मा यानी अच्छी माँ, और नदीत्मा मतलब अच्छी नदी, सबसे अच्छी नदी, और नदीत्मा मतलब नदीत्मा मतलब सबसे अच्छी नदी, और देवीत्मा मतलब सबसे अच्छी देवी, ठीक है। तो किस नदी को कहा गया है? सिंधु, वितस्ता, यमुना या सरस्वती? तो हमने आपको बताया कि ये सबसे पवित्र नदी सरस्वती थी, तो इसी नदी को मातेत्मा, देवीत्मा और नदीत्मा के नाम से संबोधित किया जाता था। तो राइट ऑप्शन इसका मित्रों डी हो जाएगा। अगला क्वेश्चन है मित्रों, प्राचीन काल में आर्यों के जीविकोपार्जन का मुख्य साधन क्या था? यानी इनकी जीने का मुख्य साधन क्या था? क्या ये लोग खाते थे, कैसे अपना जीवन यापन करते थे, किस प्रकार शिल्प कर्म से, कृषि करके, व्यापार करके या फिर शिकार करके? तो इनका जीविकोपार्जन का मुख्य स्रोत क्या था मित्रों? ये शिकारी थे, ठीक है, शिकारी थे। इनका कृषि में, कृषि का नगण्य यानी ना के बराबर ज्ञान था उस समय। और जो ये लोग थे उस समय अस्थायी जीवन जीते थे, ठीक है, अस्थायी जीवन। और इनका अस्थायी जीवन जो है, अस्थायी जीवन इनका उल्लेख मिलता है उत्तर वैदिक काल में, कुछ साक्ष्य मिलते हैं, तो वहां से ये अस्थायी जीवन जीना शुरू किए। लेकिन पूर्व वैदिक काल यानी उत्तर वैदिक काल से पहले तक का या पूर्व के वैदिक काल में ये अस्थायी जीवन जीते थे और शिकार पर ये निर्भर करते थे, ठीक है, शिकार करते थे और खाते थे। अगला क्वेश्चन है मित्रों, ऋग्वेद में यव शब्द किस कृषि उत्पाद से संबंधित है? यव शब्द ऋग्वेद काल में या ऋग्वेद में जो यव शब्द है, यव, ये किस कृषि उत्पाद से संबंधित है? चना को कहते थे या गेहूं, चावल या जौ? तो किस किसको यव कहते थे ऋग्वेद में? ये जौ, ठीक है, जौ को ऋग्वेद में यव शब्द से उल्लेख किया गया है। तो इसका राइट ऑप्शन डी हुआ मित्रों। अगला क्वेश्चन हमारा है, वैदिक काल में किस प्रकार की शासन प्रणाली है? वैदिक काल में किस प्रकार की शासन प्रणाली थी? निरंकुश, प्रजातंत्र, गणतंत्र या वंश परंपरागत राजतंत्र? तो किस प्रकार की शासन प्रणाली थी मित्रों वैदिक काल में? ये वंश परंपरागत राजतंत्र, यानी जो जनता थी वो मुख्य रूप से जो राजाओं के वंशज थे उन पर, उनमें ही ये विश्वास करती थी, ठीक है, और चुने जनताओं के द्वारा प्रिय होती थी, तो ये वंश परंपरागत प्रजातंत्र थी, राजतंत्र। ओके, अगला क्वेश्चन है मित्रों, सर्वाधिक ऋग्वैदिक सूक्त किसको समर्पित है? बताइएगा, सर्वाधिक ऋग्वैदिक सूक्त इनमें से, ठीक है, इनमें से हम पूछ रहे हैं।
किसको समर्पित है? अग्नि को, इंद्र को, रुद्र को या विष्णु को? तो किसको समर्पित है सबसे ज्यादा? ये इंद्र को। उस समय इंद्र सबसे प्रतापी राजा माने जाते थे ऋग्वैदिक काल में, और वर्णन इनका लगभग 250 बार हुआ है, ठीक है। और अग्नि दूसरे नंबर पे 200 बार, और तीसरे नंबर पे आते हैं वरुण देव, ठीक है। तो इसमें राइट ऑप्शन क्या हुआ मित्रों? बी हुआ। अगला क्वेश्चन है, ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में मंत्र, ठीक है, ऋग्वेद ऋग्वेद में सर्वाधिक संख्या में मंत्र किनको समर्पित है? वरुण को, विष्णु को, अग्नि को या यम को? तो किनको समर्पित है इनमें? इनमें जाहिर सी बात है इंद्र है नहीं तो दूसरे नंबर पे अग्नि हुए, ठीक है। अग्निदेव को सबसे ज्यादा यंत्र समर्पित है ऋग्वेद में। राइट ऑप्शन सी हुआ मित्रों। अगला क्वेश्चन है, गायत्री मंत्र की रचना किसने की थी? कहेगा गायत्री मंत्र की रचना किसके द्वारा की गई थी? वशिष्ठ, इंद्र, विश्वामित्र या व्यास? तो किसके द्वारा की गई थी गायत्री मंत्र की रचना? ये ऋषि विश्वामित्र के द्वारा की गई थी, ठीक है, ऋषि विश्वामित्र के द्वारा इसकी रचना की गई थी। और ऋग्वेद में जो तृतीय मंडल है उसी में इसका उल्लेख मिलता है गायत्री मंत्र का। अगला क्वेश्चन है मित्रों, गायत्री मंत्र किस पुस्तक में मिलता है? बताइएगा किस पुस्तक में गायत्री मंत्र का उल्लेख हुआ है? उपनिषद, भगवत गीता, ऋग्वेद या फिर यजुर्वेद? तो किसमें हुआ है? ये ऋग्वेद में हुआ है। ऋग्वेद में गायत्री मंत्र का उल्लेख हुआ है। अगला क्वेश्चन है मित्रों, पुराणों की संख्या कितनी है? बताइएगा पुराणों की संख्या इनमें से कितनी है? सोलह, सत्रह, अठारह या उन्नीस? तो कितने हैं मित्रों? पुराण अठारह है, ठीक है, पुराणों की संख्या अठारह है। इसका राइट ऑप्शन सी हो गया। तो मित्रों हमारे क्वेश्चन खत्म हुए और आपका अपना साथ बनाए रखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और अगर सेशन पसंद आया हो सेशन को लाइक करिए, चैनल को सब्सक्राइब करिए और दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी मत भूलिएगा। तो मिलते हैं मित्रों अगले एक अलग दमदार सेशन में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम।